हाय फ्रेंड्स, तो मैंने बहुत पहले एक वीडियो बनाई थी टेस्टोस्टेरोन बूस्टर्स पे और बेसिकली कैसे अपना नेचुरल टेस्टोस्टेरोन इंक्रीज करा जाए। तो उस वीडियो पे मुझे, मैंने मेंशन किया था गोक्षुरा के बारे में, ashwagandha के बारे में, शिलाजीत के बारे में। तो उस पर्टिकुलर पार्ट पे लोगों ने बहुत फोकस किया, बहुत कमेंट्स आए उस वीडियो पे, बहुत पर्सनल रिक्वेस्ट आई कि सर फोकस एक एक कंटेंट पे आप वीडियो बनाइए। स्पेशली ashwagandha के लिए मुझे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आई। तो आज हम बात करेंगे ऐसे एक हर्ब के बारे में जिसके बारे में आपने हंड्रेड परसेंट सुना ही सुना होगा, वो है ashwagandha. काफ़ी साल से बहुत चीज़ों के लिए यूज़ हो रहा है ashwagandha, लेकिन पिछले दो साल में तो ये अति फेमस हो गया। क्यों? क्योंकि कोविड आ गया और कोविड के बाद सबने अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने की कोशिश करी। उसमें क्या था, विटामिन सी लो, जिंक लो और ashwagandha लो, ashwagandha वाली चाय पी लो, ashwagandha की गोलियां खा लो। तो एक बेनिफिट तो प्रोवन बेनिफिट जो सबको पता है कि आपकी इम्यूनिटी, आपकी बीमारी से लड़ने की शक्ति उसको बढ़ाता है। लेकिन आज हम सारे बेनिफिट्स और सारे साइड इफेक्ट्स और डोजेजेस, कैसे कब क्या लेना है, कौन सा brand अच्छा है, सारी चीजों के बारे में बात करें। जिम ट्रेनर से लेके हमारी मम्मी, ग्रैंड मदर सब यही कहते हैं, बुखार हो रहा है ashwagandha ले लो, खांसी हो रही है ashwagandha ले लो, कोल्ड, फ्लू, मायल्जिया, थकान, डिक्रीज विरिलिटी, डिक्रीज आपको स्टेमिना लग रहा है, डिक्रीज पावर लग रही है, मसल ग्रोथ नहीं हो रही, हर चीज़ के लिए लोग ashwagandha रिकमेंड करते हैं। तो इसमें सच क्या क्या है, किस किस चीज़ पे स्टडी हो रखी है और क्या क्या प्रोवन है, आज हम वो डिस्कस करेंगे। इम्यूनिटी बूस्टर तो ये है ही, तो ऑब्वियसली कोविड के टाइम पे अभी फिर से वेव आ रही है, तो इट्स अ गुड प्रैक्टिस, इसको लिया जा सकता है। ये आपकी शक्ति बढ़ाता है रिकवरी की भी, और आपकी डब्ल्यूबीसी काउंट यानी वाइट ब्लड सेल्स जो बीमारी से लड़ते हैं, चाहे वो कोई भी बीमारी हो उससे लड़ते हैं, उनकी काउंट भी बढ़ाता है। तो आपके शरीर की जो क्षमता होती है बीमारी से लड़ने की वो बढ़ जाती है। और एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि अगर ashwagandha को जिंजर के साथ यानी अदरक के साथ इसको लिया जाए तो ये साइनर्जिस्टिक काम करता है, एक साथ मिलके दोनों बहुत अच्छा इफेक्ट देते हैं। दूसरा जो इसका इफेक्ट बहुत फेमस है वो है एंटीऑक्सीडेंट और एंटी एजिंग इफेक्ट। ये एक बहुत बढ़िया एंटीऑक्सीडेंट है जो आपकी काफ़ी सारी चीज़ों में, काफ़ी सारी प्रोसेसेस, अच्छी स्किन से लेके आई साइट तक सब में हेल्प करता है। कई लोग तो दे स्वेयर बाय इट कि ये अगर दूध के साथ लिया जाता है तो आंखों की शक्ति बढ़ती है, but I have not seen a lot of proof regarding it. ये आयुर्वेदिक जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं उनसे मैंने बात करी थी तो उन्होंने बताया था मुझे। मैं एलोपैथिक डॉक्टर हूँ, तो मैं प्रूफ पे जाऊंगा। प्रूफ किस किस चीज़ का है हमारे पास? एक ये इम्यूनिटी बढ़ाता है, दूसरा ये आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल काउंट और डब्ल्यूबीसी यानी व्हाइट ब्लड सेल काउंट दोनों बढ़ाता है। और आपके सामने एक स्टडी रख रहा हूं मैं कि ashwagandha का जो जो रेगुलर इंटेक करते हैं उनमें 167% इंक्रीज मिला है स्पर्म काउंट में। तो जिन लोग को लिंग की दिक्कत होती है उसके लिए भी ये ashwagandha बहुत अच्छा है। और उनमें 17% इंक्रीज मिला है टेस्टोस्टेरोन में, जो कि muscle building, general overall health और वेलबींग के लिए बहुत ही अच्छा साइन है। और एक चीज़ जो प्रोवन है इस आर्टिकल में वो ये है कि ये कॉर्टिसोल यानी आपका जो स्ट्रेस हार्मोन है उसको कम करता है। कितना? बाय 25%। तो जो मेंटल हेल्थ है आपकी, आपकी स्ट्रेस लेने की कैपेबिलिटी है उसको बढ़ाता है, स्ट्रेस से डील करने की कैपेबिलिटी को बढ़ाता है। तो ओवरऑल ये एक्चुअली सुपर हर्ब है। अब आ जाते हैं ब्रांड पे। पर्सनली यूजुअली मैं ब्रांड्स को नहीं फेवर करता हूँ और मैंने बहुत डिफरेंट ब्रांड्स का ashwagandha ट्राई किया है। ये जीएचसी का ashwagandha है, मार्स उसका ब्रांड नेम है। 500 mg की एक कैप्सूल्स आती हैं। ये मुझे एक्चुअली बहुत इफेक्टिव लगा, मैंने पूरा महीना खाया और मुझे विजिबल चेंजेस दिखे हैं अपनी स्टेमिना में, अपनी स्ट्रेंथ में। सबसे बढ़िया बात इसकी ये है कि ये 500 mg एक कैप्सूल के अंदर है। जितने भी यूजुअली ब्रांड्स मैंने देखे हैं वो या तो 250 mg होते हैं, तो आपको सुबह या शाम, सुबह और शाम दोनों टाइम खाना पड़ता है। उससे क्या होता है कि रात को अगर ashwagandha लिया जाता है तो कई लोगों की नींद डिस्टर्ब हो जाती है, वो चीज़ इसके साथ नहीं है। दूसरा, ये कैप्सूल फॉर्म में है तो इसको एक ही बार सुबह ले लिया जाए, that is more than enough. खाने के बाद एक बार ले लिया, आपका पूरे दिन का कोटा हो गया ashwagandha का। वो कैप्सूल है, वो अपने टाइम से उसको रिलीज करती जाएगी। दूसरी चीज़ जो है ये 100% नेचुरल है, सिर्फ इसकी कैप्सूल का कवर है और उसके अंदर ashwagandha ही है 500 मिलीग्राम्स। तो इसको दिन में एक बार लिया जाए, खाने के बाद, नाश्ते के बाद प्रेफरेबली, और आपको सारे फायदे जो मैंने मेंशन करे हैं वो सारे फायदे मिलेंगे। इसको अगर आप लेना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रहा हूँ, सबसे ऊपर लिंक है, उस पर क्लिक करें और आप इसको खरीद सकते हैं। मेरे को पर्सनली इसने काफ़ी हेल्प किया and I like this brand, तो इसको मैं रिकमेंड कर रहा हूँ। लेकिन अभी कहानी खत्म नहीं हुई, अभी हम बात करेंगे साइड इफेक्ट्स की, क्योंकि अच्छी चीज़ें बहुत अच्छी होती हैं लेकिन अगर लिमिट में ली जाए तो जो dosage मैंने आपको बताई उसको एक्सीड नहीं करना। अगर इसकी dosage जो है 1000 मिलीग्राम से ज़्यादा एक्सीड करी जाती है तो उल्टा असर पड़ सकता है, बुखार चढ़ सकता है, fever, myalgia, stomach upset, diarrhoea, loose stools, उल्टी, नोजिया, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। और एक्सेसिव लेने से इससे ब्लड प्रेशर पे भी असर पड़ता है, ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाता है कुछ लोगों का, तो वो कार्डियक हेल्थ के लिए बहुत अच्छा नहीं है। तो इसको लेना है पर लिमिट में लेना है। कितना लेना है? 500 mg आपको सुबह ब्रेकफास्ट के बाद लेना है। अगर आपको कोई भी क्वेरी है और आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगा उसका पर्सनली रिप्लाई करने का। वीडियो को लाइक करें, नए हैं तो सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ये अपना इंडियन प्रोडक्ट है, अपनी आयुर्वेदा है और वर्ल्ड वाइड ये कोविड की वजह से बिक रही है, तो इसको इंडिया के नाम के लिए ही, आयुर्वेदा के नाम के लिए ही आगे बढ़ा सकते हैं। ये actually one of those things है, वैसी आयुर्वेदिक चीज़ें जिसमें मैं भी विश्वास करता हूँ। Till next time, thank you for watching. Let's make India fit together.